नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Hindi Sahitya Warta में। दोस्तों Jrf hindi 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हम इकाई चार वैचारिक पृष्ठभूमि पढ़ रहे हैं और बहुत दिनों से इसमें लगातार इंटरप्शन हो रही है, उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा आप लोगों से और उम्मीद है कि इन भविष्य में इस तरीके से एक निरंतरता के साथ हम आपके साथ जुड़े रहेंगे और कोशिश हमारी यही रहने वाली है। और इसके साथ ही साथ दोस्तों अब हम एक सीरीज़ शुरू करने जा रहे हैं जो फर्स्ट पेपर के रिगार्डिंग भी बहुत सारे मैसेजेस और कॉल्स और आपके टेलीग्राम में भी मैसेज आ रहे थे कि आप हमें जो है फर्स्ट पेपर के रिगार्डिंग भी कुछ एक चीज़ें बताई जाएं। तो हमने पहले पेपर को लेकर के जो आपका एक टेस्ट सीरीज़ शुरू की है जिसमें हमने एक्सपेक्टेड जो क्वेश्चंस हैं उनको लेकर आएंगे। लगभग दस दस प्रश्न हमारे डेली इसमें आते रहेंगे और ये वाली वीडियोस हमारी जो है सुबह वाले सेशन में हम उसको रखेंगे। रोज़ दस पंद्रह क्वेश्चन या बीस क्वेश्चन जितने भी होंगे वो हम देख लेंगे कि कितने की पॉसिबिलिटीज़ रहती है। तो उस हिसाब से पहले पेपर को भी हम यूजीसी नेट के पेपर तक लगातार उसको कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो आप Hindi Sahitya warta के साथ जुड़े रहिए दोस्तों। इन फ्यूचर इस तरीके से कोई भी एक ठहराव नहीं आएगा जो अभी चार पाँच दिन से Hindi Sahitya warta चैनल में आपने देखा होगा कि कोई भी लेक्चर यहाँ पर नहीं हो रहा था, बहुत सारी दिक्कतें अपने निजी ज़िंदगी में थी, तो उसके चलते हम लगातार इसमें नहीं कर पा रहे थे। आशा करता हूं कि भविष्य में इस तरीके की हमसे कोई भूल नहीं होगी और लगातार हम अपने काम को करते रहेंगे। तो इसमें हम दोस्तों वैचारिक पृष्ठभूमि इकाई चार पढ़ रहे थे, जिसमें हमने इससे पहले बहुत सारी चीज़ें पढ़ ली थी। भारतीय नवजागरण और हिंदी नवजागरण के बारे में पढ़ लिया था, आपका फोर्ट विलियम कॉलेज के बारे में हमने पढ़ा था और साथ ही साथ खड़ी बोली हिंदी आंदोलन की जो बात थी उसके बारे में भी हमने विस्तार से चीज़ें discuss कर ली हैं और कौन-कौन सी चीज़ें इस यूनिट के लिए महत्वपूर्ण है और कौन-कौन सी बुक्स इस यूनिट को समझने के लिए ज़रूरी हैं, वो चीज़ मैं आपको बता दूं कि आपके पास अगर जो हिंदी गद्य का स्वरूप व विकास या हिंदी का गद्य साहित्य की जो पुस्तक है, देखिए ये पुस्तक बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है इस वाले यूनिट के लिए, जो खासकर अभी हम इन चीज़ों को पढ़ रहे हैं, चाहे फोर्ट विलियम कॉलेज हो, चाहे उससे पहले खड़ी बोली आंदोलन हो, या फिर भारतेंदु हरिश्चंद्र, जैसे आप देख रहे हैं कि आज का हमारा लेक्चर है भारतेंदु और नवजागरण, तो उसके लिए आपका हिंदी का गद्य साहित्य की पुस्तक जो बहुत बेहतरीन पुस्तक है, उससे आपकी सारी चीज़ें मैं समझता हूँ कि क्लियर हो जाएंगी। और साथ ही साथ अगर आपके पास दृष्टि आईएएस की बुक है या दृष्टि की कोई भी पुस्तक या गाइड बुक जो है वो भी बहुत अच्छी है। और इसके साथ ही साथ दूसरी किताबों में भी थोड़ी बहुत चीज़ें इसके बारे में दी गई हैं, तो वो वाली चीज़ें आपको मैं हो सकती हैं, कारगर साबित हो सकती हैं। साथ ही साथ अरिहंत की बुक में भी वैचारिक पृष्ठभूमि में बहुत सारी चीज़ें अच्छे से discuss की हुई हैं, तो वहाँ से भी आप ये चीज़ पढ़ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की, और इसमें हम वैचारिक पृष्ठभूमि में पढ़ने वाले हैं भारतेंदु और हिंदी नवजागरण के बारे में। तो देखिए, भारतेंदु हरिश्चंद्र बहुत ही महत्वपूर्ण नाम माना जाता है खड़ी बोली आंदोलन में। आप देखते हैं कि भारतेंदु हरिश्चंद्र ने, हालांकि इनकी जो कविताएं थी वो मैक्सिमम किसमें थी, वो थी इनकी ब्रजभाषा में। लेकिन इनकी जो दूसरी गद्य इनका जो था पूरा का पूरा, उसमें इन्होंने खड़ी बोली को ज़्यादा तवज्जो दी है और वहीं से माना जाता है कि खड़ी बोली हिंदी का विकास निरंतरता के साथ होता रहा। और इनसे पूर्व जब हम देखते हैं कि जो राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद थे या राजा लक्ष्मण सिंह थे, उन्होंने एक पर्टिकुलर हिंदी को न सपोर्ट करते हुए एक ने उर्दू मिश्रित को सपोर्ट किया तो दूसरे ने संस्कृत निष्ठ हिंदी को तवज्जो दी थी। लेकिन भारतेंदु हरिश्चंद्र युग में हम देखते हैं कि यहाँ पर जो खड़ी बोली गद्य है उसका विकास निरंतरता के साथ होता रहा और हिंदी नवजागरण में भी भारतेंदु का अहम योगदान माना जाता है साहित्य के क्षेत्र में। और मेनली जब हम यूजीसी नेट की तैयारियां कर रहे हैं तो यूजीसी नेट में जो साहित्य की ही हम बात करेंगे, इसके अलावा जो दूसरी चीज़ें हैं उनको हम इसमें टच नहीं करने जा रहे हैं। तो देखिए, सबसे पहले यहाँ पर लिखा गया है कि भारत में आधुनिकता की नींव राजा राम मोहन राय ने रखी थी। तो देखिए, जो राजा राम मोहन राय ने रखी थी, ये सबसे पहले हम मानते हैं कि आपका जो नवजागरण है या उसका आविर्भाव कहाँ पर माना जाता है, पहले पहल ये कहाँ पर हुआ था आपके, इसके बारे में हमने discuss कर लिया था हालांकि पहले भी कि सबसे पहले कहाँ पर इसका परिचय हुआ था, तो ये बंगाल में नवजागरण आया हुआ आया था। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए ये कहते हैं कि आधुनिकता की नींव किसने रखी थी, राजा राम मोहन राय ने। ठीक है, और हिंदी में यह कार्य भारतेंदु हरिश्चंद्र ने किया और इसी के चलते आधुनिक हिंदी साहित्य के पितामह भारतेंदु हरिश्चंद्र को कहा जाता है। तो आपने देखा होगा कि जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल है वो भारतेंदु को क्या मानते हैं, यही इसको पिता, आधुनिकता का पितामह ये इनको मानते हैं। आधुनिकता का जनक भी आप इसको कहते हैं, आधुनिक हिंदी का जनक भी इनको कहा जाता है। ठीक है, और ये जो आपका गद्य काल इसको माना जाता है, जो आपका आधुनिक काल है। और आधुनिक काल के ऊपर हमने पहले ही लेक्चर में बहुत सारी चीज़ें discuss कर ली थी, तो आप चाहें तो उनको एक बार देख सकते हैं। सिस्टमेटिक तरीके से समझने के लिए ये चीज़ें बहुत ही ज़रूरी हैं। तो देखिए आगे ये कहा गया है कि प्रथम स्वतंत्रता संग्राम अठारह सौ सत्तावन में हुआ था। तो ये तो सर्वविदित बात है कि जो पहला स्वतंत्रता संग्राम माना जाता था वो अठारह सौ सत्तावन के आसपास माना जाता है और इस विद्रोह के बाद ही हिंदी नवजागरण प्रारंभ हुआ था। तो यहीं से हम क्या मानते हैं कि जब भारतेंदु का आविर्भाव हो गया था, वहां पर भारतेंदु हरिश्चंद्र ने ये बात भी कही थी कि हिंदी जो है वो क्या है, नई चाल में ढलने लगी थी। ठीक है, तो वहीं से हम मानते हैं कि यहाँ यहाँ से ही हिंदी नवजागरण का प्रारंभ हुआ है। स्वतंत्रता संग्राम का पहला विद्रोह नाकाम रहा, लेकिन वह भारत में आधुनिकता का आधुनिकता की सोच का गवाह भी रहा है। देखिए एक चीज़ है कि आपका जो हिंदी नवजागरण है और भारतेंदु और हिंदी नवजागरण माना जाता है कि अठारह सौ अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह है वो भले ही नाकाम रहा हो, लेकिन उस विद्रोह ने एक जो आधुनिकता की सोच थी वो उन्होंने पैदा कर दी थी भारतीयों के अंदर कि आपके ऊपर जो विदेशी जो आक्रमणकारी है या जो शासनकारी है उनका प्रभुत्व होने वाला है और इस चीज़ का गवाह हम इसको माना जाता है। आधुनिकता में ये चीज़ समझ में आ गई थी लोगों के। तो ये था दोस्तों पूरा क्या पूरा चीज़ भारत की जो आपका भारतेंदु है और हिंदी नवजागरण है। तो यहाँ पर हमने आधुनिकता के नींव से लेकर के जो अठारह सौ सत्तावन तक जहाँ तक जहाँ मतलब जो भारतेंदु तक हम पहुँचने वाले हैं, ठीक है। तो 1850 में भारतेंदु का जन्म हुआ था और 1885 में उनकी मृत्यु हो गई थी। ये चीज़ भी कई बार बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि इनका जो समय है देखिए बहुत छोटा सा रहा हो, लेकिन भारतेंदु हरिश्चंद्र ने बहुत ज़्यादा योगदान इनका हिंदी साहित्य में रहा है। और इसमें हम देखते हैं कि इनके जो भारतेंदु युग में जो मुख्य चीज़ें रही, देखिए इन्होंने कर्मकांडों का विरोध किया, ठीक है, जो आडंबर थे उनका विरोध किया, स्त्री शूद्र समस्या की दुर्दशा में परिवर्तन इन्होंने लाया, ठीक है, जो साथ ही साथ ये मानते हैं कि जो बाल विवाह का भी इन्होंने विरोध किया। तो ये मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि जो आपका भारतेंदु युग है, देखिए कई बार इस तरीके से प्रश्न पूछा जाता है कि इसकी कौन सी विशेषताएं नहीं रही हैं। तो एक तो एक चीज़ है कि इसमें आडंबरों और कर्मकांडों का विरोध हुआ, ठीक है। दूसरा आपका जो शूद्र और स्त्री जो मतलब ये कह सकते हैं कि आपके निम्न तबके के लोगों की दुर्दशा में जो परिवर्तन लाने की इन्होंने एक बात कही थी, है ना, एक पुनर्जाग जागरण की इन्होंने बात कही है। और इसके साथ ही साथ आप देखते हैं कि जो विधवा विवाह है उसका इन्होंने समर्थन किया, बाल विवाह का विरोध किया और लड़कियों की जो प्रति जो शिक्षा का उन्होंने समर्थन किया है भारतेंदु युग में खासकर। और भारतेंदु मंडल के कौन कौन से कवि हैं ये चीज़ें भी आपको पता होनी चाहिए। हालांकि हमने यहाँ पर भारतेंदु मंडल के जो कवि हैं उनके बारे में नहीं ज़्यादा discuss किया हुआ है, ना ही हम इस वाले लेक्चर में करेंगे क्योंकि उसके ऊपर एक पूरा का पूरा लेक्चर बन सकता है कि भारतेंदु मंडल के जितने भी कवि रहे हैं वो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और आप देखेंगे कि अब जब हम कविता वाला पोर्शन इसमें करेंगे तो उनकी खासकर भारतेंदु मंडल के कवियों की एक आधी पंक्ति अब यूजीसी नेट की परीक्षा में बार बार पूछी जाती है। तो आप के पास अगर हिंदी साहित्य का इतिहास पुस्तक जो जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल की है तो उन्होंने जो बाद वाले पोर्शन में उसमें आधुनिक काल में आप देखेंगे कि जहाँ पर आपके जो भारतेंदु मंडल के कवि हैं उनकी जो प्रमुख पंक्तियाँ दी हैं उनसे ही अक्सर परीक्षण प्रश्न बनते हैं, वहाँ से ही पूछा जा रहा है लगातार दो तीन वर्षों से। तो आप वहाँ से भी उन उनकी जो प्रमुख पंक्तियाँ हैं उनको देख सकते हैं। तो सब लोगों का इसमें योगदान रहा है हिंदी नवजागरण में। आगे अब हम देख लेते हैं इसके पश्चात ये कहते हैं कि भारतेंदु और हिंदी नवजागरण, भारतेंदु हरिश्चंद्र की राजनीतिक परिस्थितियों को बराबर समझ रहे समझते रहे। तो देखिए जो भारतेंदु हरिश्चंद्र थे वो देश की जो राजनीतिक परिस्थितियां थे उनको वो अच्छे तरीके से समझते थे, क्या कौन कौन सी चीज़ें हैं, कौन कौन सी जो घटनाएं हैं वो हमारे समाज में घट रही हैं। और नवजागरण के केंद्र में उन्होंने मनुष्य का ही स्थान सर्वोपरि माना है कि जो मनुष्य है वही क्या है, नवजागरण को उन्होंने उसको केंद्र में रखा है। ठीक है, भारतेंदु ने समझा तथा देश की तत्कालीन परिस्थितियों को परख कर उसकी दुर्दशा के विषय में लिखा है। तो देखिए भारतेंदु की ये पंक्ति बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि रोबहूँ सब मिली के आवहूँ भारत भाई, हा हा भारत दुर्दशा न देखी जाई। तो वो ये कहते हैं कि जो भारत की दुर्दशा है वो बहुत ही दयनीय हो गई है, ठीक है, और सब मिलकर इसके इसकी जो दुर्दशा है उसके ऊपर रोते हैं, मुझसे अब जो है भारत की दुर्दशा नहीं देखी जाती है। तो भारत दुर्दशा इनका जो नाटक है, देखिए आपने देखा भी होगा, तो उसमें ये चीज़ें हैं, है ना, और ये हमारे पाठ्यक्रम में भी शामिल है इनका भारत दुर्दशा नाटक, और ये इनकी जो पंक्तियां हैं बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण पंक्तियां मानी जाती हैं। कई बार ये परीक्षा में पूछी जाती हैं कि ये किसकी हैं, तो ये भारतेंदु हरिश्चंद्र ने ही कही हैं। आगे देखिए कि भारत दुर्दशा के क्या कारण थे। भारतेंदु हरिश्चंद्र इस बात से भी अनभिज्ञ नहीं थे। तो वो समझते थे कि जो भारत की दुर्दशा इस तरीके से हुई है वो किस वजह से हुई है। एक तो विदेशी जो आक्रमणकारी रहे हैं, है ना, या फिर आपके जो अंग्रेज़ों का आगमन था वो भी इसका महत्वपूर्ण पक्ष माना जाता है कि उसकी वजह से भारत की जो है दयनीय स्थिति हुई है, और अंग्रेजी शासन की वो आलोचना भी करते नजर आते हैं, है ना। तो ये जो दो तीन चीज़ें इसमें बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं कि वो न सिर्फ क्या मानते हैं कि इन्होंने दुर्दशा के जो कारण थे वो इस चीज़ से पूरी तरह से वाकिफ थे, और साथ में साथ ये कहते हैं कि ये अंग्रेजी शासन की आलोचना भी इसमें करते हुए नज़र आते हैं। जैसे कि वो लिखते भी हैं कि अंग्रेज राज सुख साज से सब भारी, पैधन विदेश चले जात ये अति खवारी। तो ये चीज़ भी है जो भारतेंदु हरिश्चंद्र ने कही है कि अंग्रेज़ों के राज में जो सुख साज सबे सब भारी की वो सब ख़त्म हो गए हैं, जो भी हमारा अपना धन था पैधन विदेश चले जात ये अति खवारी की। जो सोने की चिड़िया भारत हुआ करता था उसको जो है अंग्रेज़ों ने आज लूट लिया है। इस चीज़ को भी इन्होंने इसमें बताने की कोशिश की हुई है। लेकिन साथ ही साथ हम देखेंगे कि जो आपका अंग्रेजी शासन है, ठीक है, आलोचना तो थी थी, साथ ही साथ वो एक तरीके से नवजागरण की उपज भी उसको मानते हैं कि वहीं से लोगों में नव जो नवजागरण की जो भावना थी वो पैदा हो गई थी। और सिर्फ वो ये नहीं समझते भारतेंदु हरिश्चंद्र की जो ये स्थिति है ये खराब किसकी वजह से हुई है, वो हमारी अपनी वजह से भी हुई है, न सिर्फ जो आपके दूसरों के जो शासनकारी हैं या अंग्रेज़ हैं उनकी वजह से तो हुई है, लेकिन साथ ही साथ वो ये मानते हैं कि जो अपनी चीज़ें भी हमारी हैं उसके वजह से भी क्या हुआ है, इसमें जो हमारी ये स्थिति हुई है ये भारतेंदु हरिश्चंद्र मानते थे। क्लियर है इतना कि हिंदी नवजागरण के संबंध में उनकी क्या राय रही है। नेक्स्ट देखिए कि भारतेंदु और हिंदी नवजागरण में नवजागरण की चेतना स्वतंत्रता प्रधान थी। तो ये बात अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है। कई बार आपने देखा होगा कि परीक्षा में ऐसी पंक्तियां पूछी जाती हैं, है ना, कि भारतेंदु युग की चेतना किस तरीके की थी, स्वतंत्रता प्रधान थी, धर्म प्रधान थी या फिर कुछ राजनीति प्रधान थी। तो यहाँ पर इन्होंने बात सीधी कही है कि ये क्या है, स्वतंत्रता प्रधान रही है। तो जब हम अंग्रेज़ों के गुलाम थे तो उसके पश्चात जो स्थिति हमारी हुई थी उस चीज़ को हमने पहले जिक्र कर लिया कि रो बहु सब मिली आके भारत भाई, आ बहु भारत भारी, हा हा भारत दुर्दशा देखी ना जाई, है ना। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ उस वक्त क्या थी, वो थी स्वतंत्रता प्राप्त करना। तो यही चीज़ मानी जाती है कि नवजागरण की जो चेतना थी वो किस तरीके की थी, वो हमारी स्वतंत्रता प्रधान थी। तो ये पंक्ति बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इसको आप नोटिस कर लीजिए। और इसके साथ ही साथ अगर आप इसका पीडीएफ चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं। विस्तार से हम उसमें भी अब कंटिन्यू करेंगे अपनी प्रश्न सीरीज़ को लगातार, तो आप यू हमारे जो टेलीग्राम ग्रुप है उसके साथ जुड़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा और क्विज भी वहाँ पर हम करते रहेंगे। नेक्स्ट देखिए कि इसलिए वे हर प्रकार के साम्राज्यवाद का विरोध करते रहे। तो देखिए भारतेंदु हरिश्चंद्र ने हर तरीके के साम्राज्यवाद का विरोध किया है, चाहे फिर वो अंग्रेज़ों का हो या फिर मुसलमानों का। तो देखिए इससे पहले अंग्रेज़ों का भी राज रहा और मुसलमान आक्रमणकारी भी रहे हैं, ठीक है, जो हम भक्तिकाल में पढ़ रहे थे। तो भक्तिकाल को जागरण, लोक जागरण काल कहा गया और आपका जो आधुनिक काल था उसको नवजागरण या पुनर्जागरण या पुनरुत्थान कहा गया है, ठीक है। तो ये दो चीज़ें हैं, ये कहते हैं कि न सिर्फ मुसलमानों के साम्राज्य से बल्कि आपका जो अंग्रेज़ों का जो साम्राज्यवाद था उससे वो क्या है, उसका विरोध करते हैं, ठीक है, चाहे वो किसी का भी हो, लेकिन वह केवल साम्राज्य का वाद का विरोध है, धर्मों का नहीं। तो यहाँ पर ही देखिए ये चीज़ बहुत महत्वपूर्ण है, स्थापना और तर्क में ये चीज़ आपको ज़्यादा पूछी जाने की संभावना हो सकती है कि आपका जो नवजागरण है वो क्या था, स्वतंत्रता प्रधान है, या फिर दूसरी पंक्ति ये लिखी जा सकती है कि वह केवल साम्राज्यवाद का विरोध है, धर्मों का नहीं। तो स्थापना भी सही है और तर्क भी इसमें सही होंगे। क्यों? क्योंकि जो आपका साम्राज्यवाद का विरोध वो करते हैं सिर्फ और सिर्फ साम्राज्यवाद का करते हैं, किसी धर्म विशेष का नहीं। क्यों? क्योंकि हर एक धर्म में क्या है, कुछ ना कुछ अच्छाइयाँ जरूर होती हैं, इसलिए धर्म का उन्होंने क्या किया है, विरोध नहीं किया है, साम्राज्यवाद का वो विरोध करते हैं। वह मुसलमानों की समानता की प्रशंसा करते हैं, तमाम प्रगतिशील बातें उन्होंने अंग्रेज़ों से सीखी। तो देखिए अंग्रेज़ों से उन्होंने कैसे सीखी, जब हमने बात की थी फोर्ट विलियम कॉलेज की, तो फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना क्यों की गई थी, क्योंकि जो जितने भी वो थे आपके यहाँ के जो सिविल अधिकारी थे उनको शिक्षित करने के लिए शिक्षा दी गई, और उस शिक्षा के जरिए क्या हुआ कि वो दो धारी तलवार बन गई अंग्रेज़ों के लिए। एक तो यहाँ के लोग भी शिक्षित होने लगे और वो बाहर की जो चीज़ें थी, है ना, दूसरे देशों की, उनसे भी अवगत होने लगे और उनके संघर्षों से भी अवगत होने लगे। और इस तरीके से यही चीज़ वो मानते हैं कि तमाम प्रगतिशील बातें उन्होंने कहाँ से सीखी थी, अंग्रेज़ों से सीखी थी, ठीक है। तो ये चीज़ भारतेंदु और हिंदी नवजागरण के संबंध में महत्वपूर्ण है। तो स्थापना और तर्क में ये चीज़ें हो पूछी जा सकती हैं, और इसके साथ ही साथ कई बार आपको जो विश्लेषणात्मक प्रश्न पूछे जाते हैं उसमें भी ये चीज़ें बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। तो आप इसको हल्के में नहीं ले सकते हैं। और बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि जो स्थापना और तर्क के प्रश्नों को है वहीं पर ही गलत करते हैं। तो इसलिए वैचारिक पृष्ठभूमि को न सिर्फ तथ्यात्मक तरीके से पढ़ें, बल्कि आपके अगर स्थापना और तर्क वाले प्रश्न यहाँ से बनते हैं तो उनको भी आप क्या कर सकते हैं, अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। तो एक एक पंक्ति जो भी यहाँ पर मैंने रखी है बहुत ही महत्वपूर्ण है, उनको आप स्किप मत कीजिएगा। आगे देखिए कि भारतीय नव जो नवजागरण है वो भारतीय और यूरोपीय संस्कृति का क्या माना जाता है, इसको संक्रमण माना जाता है। तो ये चीज़ भी अपने आप में ही महत्वपूर्ण है कि जो दो संस्कृतियां हैं उनके आपसी टकराहट को ही हमने संक्रमण कहा है। ये भी हम पहले discuss कर चुके हैं, तो इसमें मैं आज विस्तार से नहीं जाना चाहूँगा। सिंपल मैंने आपको इतना सा बता दिया कि जो आपका नवजागरण है वो क्या है, भारतीय और यूरोपीय संस्कृति का संक्रमण है। और इसी समय गद्य की प्रधानता व उसके लिए खड़ी बोली का प्रयोग जनता को जागरूक करने के लिए भी हुआ। ठीक है, तो ये इसमें महत्वपूर्ण चीज़ है कि उसी समय क्या हुआ कि जो गद्य की प्रधानता इसमें रही है, तो इसीलिए इसको गद्यकाल के नाम से भी आपने देखा होगा कि बहुत सारे राइटर्स ने इसको गद्यकाल का नाम भी दिया है, आधुनिक काल को या नवजागरण को। ठीक है, और इसके लिए खड़ी बोली का प्रयोग जनता को जागरूक करने के लिए अधिकतर लोगों ने किया हुआ हो, चाहे आपका द्विवेदी युगीन कवि हो, चाहे आपके भारतेंदु युगीन कवि रहे हों, या फिर आपके उसके पश्चात के जो कवि रहे हुए हैं, उन्होंने सबने खड़ी बोली हिंदी का ही यहाँ पर प्रयोग किया है अपने नाटकों के ज़रिए, अपनी कविताओं के ज़रिए और अपने जो दूसरी गद्य विधाएं हैं उनके ज़रिए। ठीक है, तो ये महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। इसके पश्चात देखिए आगे ये लिखते हैं कि भारतेंदु के जन्म से पूर्व हिंदी की दो धाराएं थीं। ठीक है, तो एक का नेतृत्व राजा लक्ष्मण सिंह कर रहे थे और दूसरी का नेतृत्व राजा शिवप्रसाद सितारे हिंद के हाथों में था। तो ये जो दो नाम हैं बहुत ही महत्वपूर्ण नाम है, इन नामों को आप स्किप नहीं कर, करिएगा जब हम हिंदी नवजागरण या खड़ी बोली हिंदी या फिर खड़ी बोली हिंदी के सम, से पहले की अगर बात करें, है ना, तो वहाँ पर इन दो राइटर्स का जिक्र ज़रूर आता रहेगा। और इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं उसके बारे में भी आपको हिंदी का गद्य साहित्य रामचंद्र तिवारी वाली पुस्तक में विस्तार से इनकी चीज़ें दी गई हैं कि कौन-कौन सी इनकी पंक्तियां हैं, वो भी पूछी जा सकती हैं। और एक पंक्ति मैं यहाँ पर छोड़ता हूँ कि ये किसकी है, उसका उस उत्तर मुझे आप डिस्क्रिप्शन सॉरी वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर दे सकते हैं कि मेरी नज़र में हिंदी और उर्दू दो न्यारी न्यारी भाषाएं, ये किसने कहा है। तो ये पंक्ति बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर इसका उत्तर बता सकते हैं। ठीक है, तो राजा लक्ष्मण सिंह और शिव प्रसाद सितारे हिंद, इनको जानने के लिए आप हिंदी का गद्य साहित्य इतिहास की पुस्तक पढ़िए, बहुत ही अच्छी पुस्तक है, वहाँ पर विस्तार से ये चीज़ें कही गई हैं। तो कहते हैं कि भारतेंदु हरिश्चंद्र से पहले का जो नेतृत्व था वो किसके हाथ में था, इन्हीं के हाथों में माना जाता है। और राजा लक्ष्मण सिंह संस्कृत के शब्दों को बढ़ावा देने के पक्ष में थे। तो ये वाली पंक्ति बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, इसको आप अंडरलाइन कर सकते हैं, इसको लिख सकते हैं आप कहीं भी, या फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं कि जो राजा लक्ष्मण सिंह थे वो संस्कृत के शब्दों को बढ़ावा देने के पक्ष में थे, और जो राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद थे वो हिंदी में आपका जो जबरन फारसी के शब्दों को डालने के पक्ष में थे। तो देखिए, एक ने क्या किया, एक ने संस्कृत के जो शब्द थे उनको बढ़ावा देने की बात कही, या हम इसको कहते हैं संस्कृत निष्ठ हिंदी की बात इन्होंने कही है। तो किसने कही? वो राजा लक्ष्मण सिंह ने, ठीक है। और अब आपके जो सितारे हिंद हैं, इन्होंने फारसी के शब्दों को डालने के पक्ष में ये खड़े हुए थे, ठीक है। तो ये फारसी और संस्कृत दोनों ही भाषाओं से हिंदी को संपूर्णता प्राप्त नहीं हो रही थी, ये बात है। तो देखिए, जिसमें फारसीपन था उससे भी हिंदी का कोई ज़्यादा विकास नहीं हो रहा था, और जो उर्दूनिष्ठ थी हिंदी थी उससे भी कोई ज़्यादा आगे प्रगति उसकी नहीं मानी जा रही थी, और हिंदी अपने आप में एक स्वतंत्र भाषा के रूप में नहीं उभर पा रही थी। देखिए, फिर उसके बाद क्या हुआ कि हिंदी का जो जोर जोरदार समर्थन है वो आर्य समाजियों एवं ब्रह्म समाजियों ने किया है। तो ये चीज़ अपने आप में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि सबसे पहले हिंदी का जो समर्थन किसने किया था, भारतेंदु युग से पहले या भारतेंदु से पहले, वो किया था आपके आर्य समाजी एवं ब्रह्म समाजियों ने। तो ये दो जो ब्रह्म समाज और आर्य समाज हैं, ये जो संगठन या कुछ भी आप कह सकते हैं, ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इनको आप याद रख लीजिएगा कि इन्होंने इसका क्या किया था, समर्थन किया, जो हमारी हिंदी है। श्री नवीन चंद्र राय और श्रद्धाराम फुलौरी ने पंजाब में हिंदी का हिंदी की खूब प्रशंसा की थी, ठीक है। तो ये नाम क्या है, प्रचार किया या प्रशंसा हो गया, यहाँ पर प्रचार आएगा इसमें मेन बेसिकली कि आपके जो नवीन चंद्र राय और श्रद्धाराम फुलौरी हैं, इन्होंने क्या किया है, पंजाब में हिंदी का इन्होंने घूम घूम कर इन्होंने प्रचार प्रसार किया और जो वर्णाश्रम धर्म की इन्होंने शिक्षा भी दी थी, जो आपके श्रद्धाराम फुलौरी है, ठीक है। तो ये दो नाम भी यहाँ पर आपने देखना है, जरूर इनको याद रखना है, नवीन चंद्र राय और श्रद्धाराम फुलौरी। पंजाब में इनका ज़्यादा योगदान माना जाता है हिंदी भाषा को आगे ले जाने का, जो आपकी खड़ी बोली हिंदी है, ठीक है। आगे लिखते हैं कि इस खींचतान में भी हिंदी अपना स्वाभाविक विकास करती रही। तो देखिए, जब ये खींचतान चली थी कि एक संस्कृत निष्ठ हिंदी थी, दूसरी आपकी जो फारसी के शब्दों को लेकर चलने वाली हिंदी थी, वो जो खींचतान थी राजा लक्ष्मण प्रसाद और राजा लक्ष्मण सिंह और शिव प्रसाद सितारे हिंद में, उस दौरान भी आपकी हिंदी का क्या है, निरंतर रूप से स्वाभाविक विकास होता रहा। और भारतेंदु हरिश्चंद्र ने संस्कृत निष्ठ एवं फारसी अरबी मिश्रित जो भाषा थी संबंधित इन दोनों अतिवादों से दूर रहकर इन्होंने क्या किया, जनता की वाणी को पहचाना और हिंदी के सच्चे स्वरूप की प्रतिष्ठा की है। तो मैं बार बार कह रहा हूं कि ये प्रश्न आपको हेल्प हो सकती है इसमें स्थापना और तर्क वाले प्रश्नों में, विश्लेषणात्मक प्रश्नों में, जो आपके जो समझ वाले प्रश्न हैं वहाँ पर इस तरीके के ज़्यादा प्रश्न आप देखते हैं। यूजीसी में इसी तरीके के प्रश्न पूछे भी जा रहे हैं, तो इसको आप अच्छे से समझ सकते हैं कि जो भारतेंदु हरिश्चंद्र थे उन्होंने क्या किया था, जो आपका संस्कृत निष्ठ एवं जो अरबी फारसी मिश्रित जो दो भाषाएं थी उनमें जो अतिवाद था उसको दूर करके उन्होंने क्या किया, जो जनवाणी थी, जनता की जो आवाज़ थी, जिसको खड़ी बोली नाम दिया गया है ना, उसका ही इन्होंने सच्चे स्वरूप की उसकी प्रतिष्ठा की है। तो ये था भारतेंदु हरिश्चंद्र, और भारतेंदु हरिश्चंद्र से पहले की जो हिंदी की स्थिति थी वो थी, और भारतेंदु हरिश्चंद्र ने किस हिंदी का प्रयोग करने की बात कही है। नेक्स्ट है देखिए इसमें कि भारतेंदु और हिंदी भाषा व साहित्य। तो देखिए भारतेंदु ने हिंदी गद्य के स्वरूप को स्पष्ट करने के लिए अठारह सौ तिरासी और चौरासी के लगभग हिंदी भाषा नामक एक छोटी सी पुस्तिका प्रकाशित की है। तो देखिए कई बार ये वाली पुस्तिका भी पूछी जा सकती है कि हिंदी भाषा पुस्तक किसने लिखी है और इसमें कौन सी चीज़ें बताई गई है। तो इन्होंने हिंदी गद्य के स्वरूप को इसमें स्पष्ट किया है। ठीक है, तो ये अठारह सौ तिरासी और चौरासी की बात है, मतलब उनकी मृत्यु से ठीक एक दो साल पहले की बात ये कह रहे हैं। ठीक है, इसके अलावा देखिए भारतेंदु हरिश्चंद्र ने हिंदी के लगभग सभी विधाओं में अपनी लेखनी उठाई है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है कि जो भारतेंदु हरिश्चंद्र है देखिए उन्होंने हर एक विधा में लिखने की कोशिश की है। हालांकि उपन्यास ये बहुत कम लिख पाए हैं, इनका जो आधा उपन्यास माना जाता है कि कुछ आप बीती कुछ जग बीती थी नाम से इन्होंने क्या किया, हिंदी उपन्यास लिखना आरंभ किया था, लेकिन बीच में ही इनकी इसमें मृत्यु हो गई थी और ये इनका अधूरा ही उपन्यास रहा था। इसके अलावा आप देखेंगे कि इन्होंने जो कविताएं लिखी, नाटक, कथा, आलोचना, रिपोर्ताज, निबंध इत्यादि इन्होंने भरपूर मात्रा में लिखे हुए हैं, है ना, भारतेंदु हरिश्चंद्र ने। और हर एक विषय में इन्होंने अपनी कलम चलाई है और साथ ही साथ इन्होंने जो इनकी पत्रिकाएं भी थी, इन इन्होंने पत्रकारिता भी की है। इसके द्वारा इन्होंने क्या किया, हिंदी को निखारा और नया जीवन देने का प्रयास किया है। भारतेंदु हरिश्चंद्र की जहां कविताएं ब्रजभाषा में थी और वहीं पर इन्होंने क्या किया, बाकी जो विधाओं में खड़ी बोली में लेखन का सफलतापूर्वक इन्होंने प्रयास किया है। तो ये चीज़ महत्वपूर्ण है कि जो आपके भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं उन्होंने क्या माना है कि इनकी जो कविताएं हैं वो तो सब की सब किस में है, खड़ी बोली सॉरी आपकी ब्रजभाषा में है, लेकिन इनका जो अन्य गद्य माना जाता है वो किस में है, खड़ी बोली में इन्होंने अधिकतर रूप से उसको लिखा है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है भारतेंदु हरिश्चंद्र के संबंध में, इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं। और तो इनकी रचन कहा यह माना जाता है कि जो भारतेंदु हरिश्चंद्र है उनकी जो रचना धर्मिता है उसमें दोहरापन दिखता है। और वो दोहरापन किस वजह से है, इसी वजह से है कि इन्होंने कविता में क्या है, ब्रजभाषा को रखा और जो इनके निबंध और दूसरी जो गद्य विधाएं हैं उसमें इन्होंने क्या किया है, खड़ी बोली को प्रतिष्ठित किया हुआ है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ें हैं और भारतेंदु हरिश्चंद्र ही आधुनिक खड़ी बोली हिंदी के उन्नायक माने जाते हैं। तो ये थी इंपॉर्टेंट चीज़ें। नेक्स्ट जो महत्वपूर्ण बात ये है देखिए कि भारतवर्षोन्नति या भारतवर्ष की उन्नति कैसे हो सकती है, इस निबंध से ही हिंदी नवजागरण की शुरुआत मानी जाती है। ठीक है, तो ये महत्वपूर्ण चीज़ है। और आप देखते हैं कि इनके बहुत ज़्यादा निबंध हैं, है ना। कौन कौन से इनके निबंध हैं वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, है ना। उन निबंधों के ज़रिए उन्होंने सामाजिक जो बुराइयां हैं, कुरीतियां हैं, उनको भी ख़त्म करने की कोशिश की है, है ना। तो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। और एक और महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि इन्होंने ये चीज़ कही थी कि हिंदी नई चाल में ढली है, तो कालचक्र इनका निबंध है, उसमें इन्होंने ये चीज़ कही थी। कई बार हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए, क्योंकि अब सीधे प्रश्न बहुत कम पूछे जा रहे हैं यूजीसी नेट की परीक्षा में, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा चीज़ें इसमें नहीं थी, जो जो भी महत्वपूर्ण पहलू, महत्वपूर्ण तथ्य थे वो मैंने आपके बीच में रख दिए हैं भारतेंदु और हिंदी भाषा व साहित्य के संदर्भ में। और इसके अलावा जो हिंदी नवजागरण में मानी जाती है, देखिए इनकी जो भूमिका है वो बहुत अहम मानी जाती है, क्योंकि वहीं से ही इसका विकास माना जाता है, ठीक है। तो हिंदी के विकसित होने का एक माना जाता है कि ये क्रम था, इसलिए इस पर ब्रज का असर भी दिखता है। तो देखिए हमने पहले बात की कि भारतेंदु हरिश्चंद्र को जो है वो ब्रज भाषा का असर उसमें उनकी कविताओं में दिखता है, लेकिन निबंध को इन्होंने क्या किया, आपका खड़ी बोली इत्यादि में इन्होंने लिखने की कोशिश की है, है ना। तो महत्वपूर्ण चीज़ें जो थी वो मैंने आपके बीच में रख दी हैं। अगर कुछ और भी आपके पास इससे रिलेटेड जानकारी है दोस्तों तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर हमारे साथ साझा कर सकते हैं। साथ ही साथ टेलीग्राम ग्रुप के ज़रिए आप समझते हैं, वहाँ पर आप पर्सनली मुझे मैसेज मैसेज कर सकते हैं टेलीग्राम में, व्हाट्सएप में भी आप मुझे मुझसे जुड़ सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर कुछ और चीज़ें हैं तो आप कह सकते हैं। अगर आपको वीडियो लेक्चर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।